दोस्तो बिग बॉस सीजन 16 के गर में यदि कोई सबसे बॉरिंग कंटेस्टेंड है तो उस कंटेस्टेंड का नाम है मानिया सिंग जी यहां दोस्तो आपने बिल्कुल सई सुना दरसल इस समय बिग बॉस के लाइफ फिल्ड में से उठा करें एमसी स्टेंड और गोरी नागोरी आपस में बेट कर एक दूसरे के साथ काफी मस्ती बरी बातचीत कर रहे थे लेकिन इसी दोरान वहां पर मानिया सिंग आकर भी बेट गई थी जिसके बाद दोस्तो मानिया ने इन तीनों ही कंटेस्टेंड को इतनी बुरी तरीके से पका दिया कि एमसी स्टेंड ने तो साफ तोर पर कह दिया कि तू क्या अपना दिमाग घर पर रखके आ गई है क्या तो वहीं दूसरी और सीव ठाकरे और गोरी नागोरी भी कहने लगे कि पता नहीं ये लड़की बाते क्या करती है मेर तो सिर के उपर से जाती है इसकी सारी बाते है दरसल दोस्तो मानिया सिंग के जोक्स तो कितने पॉपलर है ये तो हम सभी जानते ही है कि वो इतने गंदे बोरिंग जोक सुनाती है कि कोई हसता हुआ आदमे भी उनके जोक सुनकर रो पड़े और कुछ ऐसा ही सीन इससमर बिट बोस के लाइफ फीड में देखने को मिल रहा है जहां पर मानिय सिंग सीव ठाकरे के साथ मस्ती करते हुए कहती है कि कोई थेला है अगर तू इसको पेरों में डाल लेगा तो वो तेरी चपल बन जाएगी ये सुनने के बाद सीव ठाकरे को हसी आने के बजाए और भी ज़्यदा गुसा आ गया इसके लवां MC10 ने भी कह दिया कि तेरी में तो बिल्कूल भी दिमाग नहीं है तेरी बाते किसी की समझ से बाहर है वाकि दोस्तो देखा जाए तो मानिया सिंग अच्छे अच्छे माहूल को भी बूरी तरीके से बिगार सकती है इतना टेलेंट रखती है फिलाल दोस्तो आपका इस मुद्दे पर क्या कहना है अपने राए कॉमेंट करके जरूर बताएं और यदि आप ये MC10 के फैंस हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि वीडिबोस की हर ख़बर आप तक पहुंचे सबसे पहले